नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए gk के टॉप 40 क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करें जहां पे gk एग्जाम में आती है, railway group D, ntpc, SSC, JL, CPO, mts, CHL, DRDO, mts, Delhi police, state police, clerk, patwari, ग्राम सेवक, यूपी पुलिस, यूपी लेखपाल, राजस्थान पुलिस, पटवार, C TET, S TET, R TET, MP TET, UP या कोई फोर्स का एग्जाम है, फिर कोई बैंक का एग्जाम है, सभी एग्जाम्स के लिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं, बहुत ही यूजफुल रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर, ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। और याद रखना, एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। दोस्तों देश का largest online education platform Unacademy railway NTPC group D exam के लिए टॉप बैच लेकर आ गया है टॉप एजुकेटर के साथ, जो स्टार्ट हो रहे हैं एक फरवरी से। आप लोग अभी से ही एनरोल करेंगे, अभी से ही ज्वाइन करेंगे। बिल्कुल एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको देश के सभी टॉप एजुकेटर के साथ अपने डाउट क्लियर करने का मौका मिल सकता है। तो अभी से ही आप लोग एनरोल करेंगे। ntpc मेंस की तैयारी करने के लिए एक फरवरी से नया बैच स्टार्ट हो रहा है। वहीं friends Sarvagya CET foundation batch start हो रहा है एक फरवरी से। railway, एसएससी और बैंक सभी एग्जाम्स के लिए सीईटी फाउंडेशन बैच, तो अभी से ही आप लोग एनरोल करेंगे। देश के टॉप एजुकेटर के द्वारा इन सभी बैच को कंडक्ट करवाया जाएगा। तो आप लोग अभी से ही इन सभी बैच में से कोई भी जो आपको इच्छा है वही बैच अभी आप लोग अभी से ही आप लोग एनरोल करेंगे और फायदा उठाएंगे। वहीं फ्रेंड्स इनमें से कोई भी अगर आप लोग बैच अगर परचेज करते हैं तो वहां पर अप्लाई कोड का जहां ऑप्शन आए वहां पर आप लोगों फ्रेंड्स यूज करना मेरा अनलॉक कोड गुरुकुल, उसके माध्यम से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। तो फ्रेंड्स मेरा जो प्रोमो कोड है और जो सभी बैच के अलग-अलग जो लिंक हैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ दिया गया है, अभी से ही आप लोग एनरोल करेंगे। तो चलिएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? बताएंगे फटाफट कौन सा है जी विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप। पांच सेकंड का आपको वक्त मिलता है। जी हाँ, अफ्रीका है विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप। ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। पहला कौन सा है फ्रेंड्स, सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है विश्व में? इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दे, आपसे रिक्वेस्ट है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राबोर्न स्टेडियम कहां स्थित है? बताएंगे कहां पर है ब्राबोर्न स्टेडियम, जल्दी से आंसर देंगे आप लोग। ब्राबोर्न स्टेडियम मुंबई में है। कहां है जी? मुंबई में है ब्राबोर्न स्टेडियम। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। जी फ्रेंड्स कहाँ है? मुंबई में है ब्राबोर्न स्टेडियम, ये याद रख लेंगे आप लोग, राइट। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, भारत में संघ राज्यों का शासन किसके द्वारा होता है?
किसके द्वारा होता है? राष्ट्रपति के द्वारा होता है। ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, राष्ट्रपति। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए चलिए, जिला कलेक्टर पद किस वर्ष बनाया गया था? किस वर्ष बनाया गया था? सत्रह सौ बहत्तर में बनाया गया था। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। जी हाँ, याद रखना, जिला कलेक्टर पद किस वर्ष बनाया गया था? 1772 में। नेक्स्ट है, वन विज्ञान एवं तकनीकी संस्थान कहाँ स्थित है? बताएंगे फटाफट कहाँ स्थित है वन विज्ञान एवं तकनीकी संस्थान? कहाँ? बेंगलुरु में है, यानी ए होगा जी राइट आंसर बेंगलुरु। नेक्स्ट, भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? जल्दी से बताएंगे फ्रेंड्स, बहुत अच्छी तैयारी है आपकी। भारत की वित्तीय राजधानी कहते हैं मुंबई को, ए होगा राइट आंसर मुंबई। नेक्स्ट है, केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? साथी कौन था? बटुकेश्वर दत्त था। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? बटुकेश्वर दत्त, सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, भैंसा सिंगी नामक जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? किस राज्य में पाई जाती है? किस राज्य में? नागालैंड में, यानी ए होगा जी राइट आंसर नागालैंड। नागालैंड के सीएम है नेफ्यू रियो, राज्यपाल आर एन रवि हैं। वहीं राजधानी कोहिमा में है। विधानसभा की साठ सीटें हैं, लोकसभा की एक सीट, राइट। देखिए नेक्स्ट, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ है? कहाँ है राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान? जी हाँ, हैदराबाद में है। ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, हैदराबाद में है राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान। राइट फ्रेंड्स, देखिएगा नेक्स्ट, प्रकाश तरंग कैसी तरंगे हैं? प्रकाश तरंग कैसी तरंगे हैं? अनुप्रस्थ हैं। ए होगा राइट आंसर, अनुप्रस्थ है प्रकाश तरंग। कैसी तरंगे? अनुप्रस्थ, याद रखेंगे आप लोग। देखिए नेक्स्ट, वैद्युत अपघटन नियम को, जी फ्रेंड्स, वैद्युत अपघटन संबंधी नियम को किसने प्रतिपादित किया? किसने किया? जी हाँ, फैराडे ने किया। ऑप्शन बी होगा राइट आंसर फैराडे, राइट। देखिए नेक्स्ट, लोलक की कालावधि किस पर निर्भर करती है? लोलक की कालावधि निर्भर करती है जी लंबाई पर। किस पर करती है? लंबाई पर निर्भर करती है लोलक की लंबाई। जिस डिफरेंस कालावधि माफी चाहते हैं, लोलक की जो कालावधि है लंबाई पर निर्भर करती है। ए रहेगा राइट आंसर लंबाई। नेक्स्ट है, विश्व वन्य जीव निधि का शिलान्यास किस वर्ष किया गया था? विश्व वन्य जीव निधि का शिलान्यास किस वर्ष किया गया था? 1961 में किया गया था, 1961 में किया गया था। सी होगा राइट आंसर 1961, राइट। देखिए नेक्स्ट, बैटरी का आविष्कार किसने किया? जी फ्रेंड्स बताएंगे जल्दी से, बैटरी का आविष्कार किसने किया? किसने? वोल्टा ने किया था जी बैटरी का आविष्कार। ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। बैटरी का आविष्कार किसने किया था? वोल्टा ने किया था जी। डी होगा राइट आंसर वोल्टा। नेक्स्ट है, नेल्सन मंडेला की मृत्यु कब हुई थी? किस वर्ष हुई थी जी नेल्सन मंडेला की मृत्यु? किस वर्ष हुई थी? 2013 में हुई थी नेल्सन मंडेला की मृत्यु। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर 2013, याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदू वृद्धि दर शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? हिंदू वृद्धि दर शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था जी? राजकृष्ण के द्वारा, यानी ए होगा राइट आंसर राजकृष्ण। नेक्स्ट है, रबात किस देश की राजधानी है जी? किस देश की राजधानी है रबात? जी हाँ, मोरक्को की है। सी होगा राइट आंसर मोरक्को। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, देखिए हमारा क्वेश्चन है, रवांडा की राजधानी कहाँ है? बताएंगे फटाफट कहां पर है जी रवांडा की राजधानी? जी हाँ, किगाली में है। ए ऑप्शन होगा राइट आंसर किगाली। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, खासी विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? किसने किया था जी खासी विद्रोह का नेतृत्व? अगर आपने अभी तक फ्रेंड्स वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएं और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएं। जी हाँ फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखिए यहाँ दिया है, खासी विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? किसने? तीरथ सिंह ने किया था जी। ए होगा राइट आंसर तीरथ सिंह, राइट। देखिए नेक्स्ट, गोलमेज के किस सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग लिया था? किस सम्मेलन में भाग लिया था गोलमेज के? बताएंगे जल्दी से। किस में लिया था जी? दूसरे सम्मेलन में भाग लिया था कांग्रेस ने। ठीक है, तो ऑप्शन बी होगा राइट आंसर दूसरा। देखिए नेक्स्ट, मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? बताएंगे जल्दी से, कितने प्रकोष्ठ होते हैं जी मछली के हृदय में? कितने? दो प्रकोष्ठ होते हैं। कितने होते हैं जी? दो प्रकोष्ठ होते हैं मछली के हृदय में। ऑप्शन बी होगा राइट आंसर दो प्रकोष्ठ, राइट। देखिए नेक्स्ट, सल्तनत काल में हक ए सर्व क्या था? बताएंगे फटाफट क्या था सल्तनत काल में हक ए सर्व क्या था? जी हाँ बिल्कुल, सिंचाई कर था। क्या था? सिंचाई कर था जी सल्तनत काल में हक ए सर्व, यानी ए होगा राइट आंसर, सिंचाई कर। राइट, देखिए नेक्स्ट, परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य कौन होता है? परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य कौन होता है? कौन होता है? मुख्य चुनाव अधिकारी होता है। परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, मुख्य चुनाव अधिकारी। देखिए नेक्स्ट, भारत में किस राज्य को टाइगर राज्य के नाम से जाना जाता है? बताएंगे जल्दी से, किस राज्य को टाइगर राज्य के नाम से जाना जाता है? किसको जानते हैं? मध्य प्रदेश को जानते हैं फ्रेंड्स टाइगर राज्य के नाम से। अच्छे से आप लोगों फ्रेंड्स याद रखना, मध्य प्रदेश को टाइगर राज्य के राज्य के नाम से जाना जाता है। बी होगा राइट आंसर। बिल्कुल मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान हैं, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल और राजधानी भोपाल में है, याद रखना। चलेगा देखिए नेक्स्ट, किसी विधेयक के धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन लेता है? जी कौन लेता है? लोकसभा अध्यक्ष लेता है। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला जी हैं। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी हैं और मुख्य न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े जी हैं। राइट, देखिएगा नेक्स्ट, हुवन बांध किस नदी पर बनाया गया है? हुवन बांध, हुवन बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया है जी कोलोराडो नदी पर। किस पर? कोलोराडो नदी पर बनाया गया है हुवन बांध। ए होगा राइट आंसर, कोलोराडो नदी पर। राइट, देखिए नेक्स्ट है, ओबरा परियोजना किस राज्य की ताप विद्युत परियोजना है? किस राज्य की है? उत्तर प्रदेश की है। ऑप्शन बी होगा friends right answer, Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के सीएम है योगी आदित्यनाथ। राइट, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। फिर आप लोग बोलेंगे इसके सर आनंदीबेन पटेल तो मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं। जी हाँ फ्रेंड्स याद रखना, आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं और मध्य प्रदेश का अतिरिक्त कार्यभार उनको दिया गया है। राइट, देखिए नेक्स्ट, बाल गंगाधर तिलक ने किसे भारत का हीरा कहा था? किसको कहा था? याद रखना, गोपाल कृष्ण गोखले को बाल गंगाधर तिलक ने भारत का हीरा कहा था। ऑप्शन डी होगा जी right answer, Gopal Krishna Gokhale. Right, देखिएगा नेक्स्ट, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को किस वर्ष गैरकानूनी घोषित किया गया था? किस वर्ष घोषित किया गया था? 1934 में, यानी ए होगा जी राइट आंसर 1934 में, याद रखना जी, गैर कानूनी घोषित किया गया था भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को। नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत में राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? जी फ्रेंड्स कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे, यानी ऑप्शन बी होगा right answer doctor Sarvepalli Radhakrishnan. ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है जी? बताएंगे फटाफट कौन करता है मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति? जी फ्रेंड्स कौन करता है? जी हाँ, आप लोग फ्रेंड्स याद रख लेंगे, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। सी होगा राइट आंसर राष्ट्रपति। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है? बताएंगे फटाफट कहाँ है भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है? जी हाँ बिल्कुल फ्रेंड्स देहरादून में है। ए होगा राइट आंसर देहरादून। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, रोमांसिंग विद लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? जी फ्रेंड्स कौन है? याद रखेंगे देव आनंद। देव आनंद है जी रोमांसिंग विद लाइफ पुस्तक के लेखक। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर देव आनंद। राइट, देखिए नेक्स्ट, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है जी? किस पर कार्य करता है? संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है रॉकेट। ये होगा राइट आंसर संवेग संरक्षण का सिद्धांत। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, दक्षिण अमेरिका का द्वार किसको कहा जाता है? दक्षिण अमेरिका का द्वार किसको कहा जाता है? वेनेजुएला को कहा जाता है। दक्षिण अमेरिका का द्वार कहते हैं वेनेजुएला को, यानी ए होगा राइट आंसर वेनेजुएला। नेक्स्ट देखिए चलेगा फ्रेंड्स, भारत में राष्ट्रीय आय समिति का गठन किस वर्ष किया गया? किस वर्ष किया गया था जी? 1949 में, उन्नीस सौ उनचास में किया गया था राष्ट्रीय आय समिति का गठन। ये रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, मिश्रित अर्थव्यवस्था दोहरी अर्थव्यवस्था है, किसने कहा था? मिश्रित अर्थव्यवस्था दोहरी अर्थव्यवस्था है, किसने कहा था? हेंसन ने कहा था। हेंसन ने कहा था जी मिश्रित अर्थव्यवस्था दोहरी अर्थव्यवस्था है। सी होगा राइट आंसर हेंसन। नेक्स्ट है, निर्धनता को पूर्णतः समाप्त करने का लक्ष्य किस पंचवर्षीय योजना में रखा गया था? किसमें रखा गया था? जी हां, पांचवी पंचवर्षीय योजना में रखा गया था निर्धनता को पूर्णतः समाप्त करने का लक्ष्य। ऑप्शन बी होगा राइट आंसर पांचवी पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट देखिए चलेगा, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया था? हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का जो नारा है फ्रेंड्स भारतेंदु हरिश्चंद्र ने दिया था, यानी ए होगा राइट आंसर भारतेंदु हरिश्चंद्र। राइट, देखिएगा नेक्स्ट, मेरा वतन पुस्तक के लेखक कौन है? मेरा वतन पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स विष्णु प्रभाकर हैं जी। मेरा वतन पुस्तक के लेखक ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, विष्णु प्रभाकर। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो गए हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा। जैसे ही फ्रेंड्स अगला पार्ट आएगा सभी के डाउट्स क्लियर किए जाएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएँ, अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएं। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।